बॉलिवुड ही नहीं अब तो भोचपुरी इंडस्ट्री के भी हीरो अपने आपको फिट रखना जानते हैं जी हाँ आपने अगर दिनेस लाल यादो ने रहुआ खेसारी लाल यादो पवन सिंग इन सब की पहली यानि दो चार साल पहले की फिल्में देखे और अपकी फिल्में देखे तो उसमें एक फर्क जरूर पाएंगे कि इन्होंने अपने बॉड़ी के लिए काफी महनत की है अ अब आप हमारी ये पिक्टर्स देखे कि सारी लाल यादो और दिनेस लाल यादो निरहुआ के वीज़ चुँ ये इनसान खड़ा है इसी इने यानि कि यही है इन दोनों के गुरू जिन्होंने इन्हें इतनी सुपर फिट बॉड़ी दी है आपको हम यहां बता दे कि आमर आमरपाली दूबे बॉड़ी शेमिंग का शिकार हुआ करती थी जहां लोग वहां उन्हें मोटी और नजाने कौन-कौन से नाम से ट्रोल किया करते थे लेकिन अब आमरपाली दूबे ने अपने आपको काफी फिट कर लिया है और उसके पीछे किसी और नहीं इसी व्यक्त का हाथ है आपको तो पता ही होगा कि खेसारी लाल यादो अपना वक्त जब खाली रहते हैं तो जादा से जादा जिम में बिताते हैं और साथ ही साथ यही हाल दिने इस लाल यादो निरहुआ का भी है जादा से जादा वोक आउट करके अपने आपको कैसे फिट रखा वेसे भी इनके फैंस को यही पसंद है कि उनके हीरो काफी फिट और फाइन नजर आ it वेसे भी अब जमाना है जो फिट है वो हित है मोजपुरी जगत की हट और मसाले दारो वासिप के लिए मिस्फ्राइब करना बिल्कुल नफोंगी झाल झाल